थ्री केटी एवरेज एनर्जी एक अणूने लागू पड़ेशे एनो अर्थ के एक हर्मोनिक ओसिलेटर एटले के एक एटम एटले के त्रण हर्मोनिक ओसिलेटर आ वाद थाई क्लासिकल एप्रोच नी सरस अले टुक मां क्लासिकल एप्रोच मां एनर्जी नू मुल्या कोईपण लई सके एवा संदर्म मां आपने जे सिस्टम नी इन्टर्नल एनर्जी सोधी ए त्री केटी थाई क्लासिकली ट्रीट करवा थी तो आ संदर्म मां जहरे एक तापी गोंड़र में आजे खास करेंने स्पेसिपिक हीट नी वाद करी रहाचे तो एनू मुल्या आ इन्टर्नल एनर्जी सोध्या फची कि वर्ते मेडवी शका है जे प्रहाणे आपड़े आगड़ इन्टर्नल एनर्जी नी वाद करी ए इन्टर्नल एनर्जी बिजु कसु नथी पन टोटल वाइब्रेश्नल एनर्जी छे जेनू मुल्या छे थ्री केटी हवे स्पेसिफिक हीट सोध्वा माटे आपड़े इन्टर्नल एनर्जी नू ता आपमानना विद्रिस्पेक्ट तू पार्शल डेरिवीटिव करवी जरूरी छे अवे आपनने खबर छे के आपनी सिस्टम मां नंबर ओफ एटम्स एनजी रो छे अने एक एटम्स ने अनुरूप एवरेश कैनिटीक एनर्जी त्रण इक्विवेलेंट ओसिलेटर प्रमाने थ्री केटी छे माटे एनी वैल्यू थसे 3RT एनो मतलब के जो डो E बाई डो T करवा मां आवे के जह मां वॉल्यूम कॉंस्टन्ट राखिये तो पार्शल डेरिविटीव नू मुल्य आपणने मले छे 3N0K जिया 3R बरबर 5.97 किलो कैलरी पर किलो मोल पर कैल्विन एवो आपणने जमनी बाजू जवाब मले छे एनो मतलब बे ओ थयो के CV बरबर 3R आवे आ 3R मा आर कॉंस्टन्ट छे 3 पन कॉंस्टन्ट छे अने आज ए समी करण छे एना थी जे परिणामों मले छे ये परिणामों आपणने किटलाक सॉलीड माटे बधा माटे नही आने रून टेंप्रेचर अथवा तो रून टेंप्रेचर थी एबाउ टेंप्रेचर माटे प्रायोगिक मुल्यों साथे मलता जुवा मले छे आ प्रकारना तारावनी नी सौथी पेलू काम डुलोंग पटिट नामना विग्न्यानी के करीतु माटे एन्य डुलोंग पटित लो पन कहे छे अने एनी पोता नी एक हद छे लिमिटेशन्स छे तो सहब आतो डुलोंग पटित लो एक विफर रहो घणाए आपने आटलों जे क्लासिकली ट्रीट करिया पार्टीकल्स ने अने एवा संदर्ब माँ जेरे आपने स्पेसेपिक हीट सो दी अने जे डुलेंग पटित लो नो जे समिकर नाव्या जे प्रावगीक मुल्य साते मेड़ खातो नथी महद आउसे तो आतो सिस्टम ने एक जातने फेलियर थाई एटले के क्लासिकल एप्रोज फेलियर थाई एवा गणाए शुयम एवा कही सकाए खरू ना व्यासेब एमा आतो एक थिहरीने समझवा माटेनी सरू आच्छे एप्रोज फेल नथी थाई पने एमा केटली क्षती होचे एक शतियो ने आपड़े एक ग्राफ नी मदद थी के जे आपड़े डिस्पले माँ जोई शक्किये चे ए प्रमाने समझवा प्रहत्न करिये विद्यार्थी मित्रो तमने जे अत्यारे तमेचे देखी रहाया चो एक ग्राफ स्पेसिफिक हीट नो अलग-अलग तापमान पर आपेलो छे आ ग्राफ नी अंदर लीड, अलुमिन्यम, सिलिकॉन, कार्बन आत्रण अनुमों माटे स्पेसिफिक हीट जिरो डिग्री केल्विन थी लाई अने हायर टेंपरेचर सुधी ड्राउ करे ली छे एमां तम्हें जोसो के जेम जेम टेंपरेचर घटे छे तेम स्पेसिफिक हीट जिरो थाई छे उपरांत दरेक अलग-अलग अलिमेंट माटे लो टेंपरेचर रीजियन माँ इटले के 300 डिग्री केल्विन थी नीचे ना रीजियन माँ घणो तफावत छे इटले के क्लासिकली तम्हें लो टेंपरेचर रीजियन समझावी शक्ता ना थी इटले एनी एक ड्रॉबेक छे के लाइट अटम स्माटे तमने योग्या जवाब आप तु लथी तो सासाइब आप समझाओ कि वे जारे आपने क्लासिकली ट्रीट करिया ने ये वक्त आपने सिस्टम मां फेल गया तो इवास अंदर मां आपने हवे स्पेसिपिक हीट नू आपने सिस्टम ने समझवा मांटे जे मां क्लासीकल मिकेनिक्स ए मुढ़भूत सिद्धान ते ध्यान मां राख्यो के दरेक पार्टिकल जे लेटाईस मां आसपास ना अनुवच्चे बैठेलो छे ते पोते एक हर्मोनिक ओसिलेटर छे अवे आ हर्मोनिक ओसिलेटर कोई एक निश्चित एनर्जी थी अने एवी दरेक अलग-अलग वैल्यू थी ओसिलेट थाई शके छे आएक पूर्वधारना चे एनो मतलब के लेटाइस ना पार्टीकल नी मिनिमम जिरो थी लईने मैक्जिमाम कोई पन वाइब्रेस्टलान एनरजी होई शके अवे आजे पूर्वधारना चे ए मौडन फिजिक्स प्रमाने ज्यारे प्लैंक्स लोए ब्लैक बॉडी रेडियेशन नी समझूती आपी त्यारे आ संदर्ब माँ जो समझवामा आवे के E is equal to H2 ने ध्यानमा लेवामा आवे तो आ संभावना बदलाई जाए छे अवे जेरे जुनो एप्रोच एटले के classical एप्रोच छोडीने तमे जो नवो एप्रोच करो तो तमने आमा चोकस कोई नवा परिणामों मड़े के जे परिणामों तमने प्रावगीक मुल्य साथे वदू नजीक ना मुल्यों आपी शके अवे बिजु एक समझवानी ये जरूर छे के statistical mechanics आपने जे अपलाई करिऊ छे Maxwell's, Boltzman, distribution जे आपने ध्यान मा लिदू छे आ distribution ने बदले हवे आपनों distribution पड़ बदला से इटले statistical mechanics मा फंक्शन बदलवा थी, probability बदलवा थी एमा सुधारो थाई शके छे, बिजु के दरेक oscillator नी कोई पन एनरजी छे एवे ध्यान मा राखवाने बदले E is equal to H new अथवा तो NH new प्रमाने अलग-अलग energy होई शके जेने आपने quantized energy कहिए, quanta कहिए अथवा तो ए एनरजी ने अनुरू photon एने ध्यान मा लईए तो दरेक oscillator एक photon तरीके भिहेव करी शके छे अन्य जो एने एक photon तरीके घणवा मा आवे तो आपने जे सिस्टम ने क्लासिकली समझवा माटे प्रयत्न करे हो एनी internal energy vibrational energy ना फॉर्म मा समझवा माटे आपने जे प्रयत्न करे हो तो बदले ही शके से अवे आ प्रमाने जो आपने काम करी है तो आपडू distribution function ए बोज आइंस्टाइन distribution function बनी जाई से अवे बोज आइंस्टाइन distribution function ए एनर्जी ने बदले frequency ने ध्यान मा लाए छे एटले के दरेक oscillator एक फोटोन साथे चोककस एनर्जी ना फोटोन साथे संक्लायलो जो गणवा माँ आवे अने एज प्रकारे सिस्टम ना बदाज पार्टिकल्स एक एनर्जी ना फोटोन साथे जोडायला छे यूँ जो समझवा माँ आवे तो स्लाइड माँ बतावे आप्रमाने बोज आइंस्टाइन distribution function FV F NU is equal to 1 upon E raise 2 1 upon E raise 2 H NU upon KT minus 1 ए प्रमाने आपने दर्शावी शक्किये जिया H NU A energy of the oscillator थसे अने any value discrete छे आना पर्थी जो average energy सोधवा माँ आवे तो ए आपेला सुत्र प्रमाने H NU upon E raise 2 H NU by KT minus 1 ए रितिया आपने प्राप्त थाई छे एटले तमें जोशो के पहला आपड़े जे average energy मात्र केटी लेता था एने बदले average energy नू तमारी पासे quantum mechanics ने आधारे मालेलू 9 सुत्र माल्यू के जे मा frequency नो उप्योग करेलो छे जे मा Plancks constant H नो उप्योग करेलो छे हवे अना अधारे आपड़े इंटरनल energy समझवा माटे प्रायतन खरी एटले के अत्यार सुधी माँ आपड़े जे चर्चा करी ते classical approach नी हती अवे जे आपड़े approach लगाड़े चे बोज आइंस्टाइन डिस्टिबिशन फंक्षन एक quantum एपड़ोच छे अने आ quantum एपड़ोच माँ दरेक एटम ने independent harmonic oscillator तरीके लेवा माँ आवे चे जेनी पोतानी एक natural frequency चे discrete energy spectrum छे अवे आपड़े पहला ज ध्यानमा लिधूतेम molar specific heat आपड़े calculate करी रहा छे इटले के system माँ एण जीरो एवोगेडरो नंबर जे टला atoms छे अने एने अनुरूप टोटल एनरजी सुत्रमा बताव्या प्रमाणे e is equal to 3 into n0 h nu upon e raised to h nu by kt minus 1 थाई शक्के छे तुक माँ शासाइब क्वांटम मिकेनिकली लेटाइस माँ दरेक एटम एक independent harmonic oscillator छे एमे ट्रीट करवू अने एने एनरजी पने डिस्क्रीट छे लेके चोकस से h nu जेटली छे आ एक एपरोच माँ आपड़े जे फेरफार कर्यों एना धार्य हवे जे आपने स्पेसिपिक हीट नू मुल्य मढ़से एक केवू हरसे अने आवे एने पची आपड़े क्लासीकली जे ट्रीट करवू एनी साथे पन आपड़े सरखावी अने आपड़े एक तारण काड़वा मागिये छे तो आ संदर्भ माँ स्पेसिपिक हीट नू मुल्य क्यों मढ़से विद्यार्थी मीत्रों आपड़े कौंटम एपरोच डिस्टिबिशन फंक्षन बदली अने ओसिलेटर नी एनरजी एच निू घणी ने एनी एवरेज एनरजी सोधी ने करेो छे स्पेसिफिक हीट नी फॉर्मिला तो एज रहे छे कि तमारे टूटल एनरजी ने टूटल इंटर्नाल एनरजी ने तापमान साथे जारे तमे पार्शल डिफरेंशियेशन करो छो अने वॉल्यूम ने कॉंस्टन्ट गणोशो त्यारे जे वेल्यू मळे ए स्लाइड मा बतावे आ प्रमाणे 3R इन्टू H नू बाई केटी होल स्क्वेर इन्टू E रस्टू H नू बाई केटी डिनोमिनेटर मा E रस्टू H नू बाई केटी माईनस 1 रस्टू ठासे अवे एन्टो मतला बिभो था कि आ जे नवी फोर्मिला मढ Ihr फोर्मिला कौंटम स्टेटेश्टिक्स सन्ढा अधारे आपने मढ़ी छे आ एप्रोच अपने आईंस्टाइन या आपे होवा थी, आप फॉर्मिला ने आईंस्टाइन पॉर्मिला पन कहे छे अबे व्यास साय भे जे रिते आपने वाद करी के jouri । अपने उस संकल्प करयो छे कि आपड़े जेपन फिरफार करया एना थी आपड़ा मुल्यो वदू सारा आवा जोए अने क्लासिकल मेकेनिक्स अने कौंटम मेकेनिक्स बन्ने ने आपड़े समझी शकवा जोईए अवे यह एक उधारन जोईए कि आपड़े जरे अगव जे क्लासिकल मेकेनिक्स नी वाद करी एमा सीवी मात्र थ्री आर मड़तू होतू अने एवरेज क्यानिटीक एनर्जी आपड़े केटी लेता था अवे जो खरे-खर आइंस्टाइन फॉर्मिला अथवा तो कौंटम अप्रोच जो साचो होए तो एनर्द वारा आपणने क्लासिकल वेल्यू पन मड़ी जोईए केम के हाई टेंप्रेचर मांटे स्पेसिफिक हीट क्लासिकल ली तो प्रावगिक प्रेणामोंने मले छे माटे आइंस्टाइन्स फॉर्मिला थी पन हाई टेंप्रेचर मांटे स्पेसिफिक हीट क्लासिकल फॉर्मिला जेकली थवी जोईए तो ए समझवा मांटे आपड़ एक assumption लईए के धारों के h new is very very less than kt एनों मतलब के t ए रूम टेंपरेचर के ते थी उपर नू टेंपरेचर छे जे आरे t ने आपड़े केल्वीन मा लईए छे त्यारे अंदा जे रूम टेंपरेचर आपड़ू 300 डिगरी केल्वीन थाए एना संदर्ब मा h new नी वैल्यू घणी ओछी छे तो आवखते आपड़े जे फॉर्मिला मा e raised to h new जे टर्म जोई रहा छे ए टर्म ने आपड़े बाइनोमियल एक्सपांजन नी मदद थी e raised to x ना बाइनोमियल एक्सपांजन नी मदद थी पहली बैटम ना स्वरूप मा जोई शक्ये छे एटले कि जो e raised to h new upon kt ने 1 plus h new by kt थी रिप्लेस करवा मा आवे अने जो average energy सोधवा मा आवे कि जेनू मुल्य h new upon e raised to h new by kt माइनस 1 छे तो ए average energy आपणने केटी जेटली मड़े छे आनो मतलब ये थयो कि Einstein's formula द्वारा आपणने जे average energy मड़ी जे high temperature नों आपणे उल्लेक करयो एक classical physics ने मड़तो आवे छे माटे आपण कहिए छे कि आ formula वदू योग्या छे अने जे classical physics ने ध्यानमा राखे छे अब ये भीजू के low temperature माटे सूथ हाई छे तो के at low temperature जे energy spacing छे ए वधी जाई छे एटले के जो तम्हें quantum energy states law अने तापमान घटाड़ो तो low temperature पर 2 energy spacing वधा रहे छे जरे high temperature पर energy spacing वचू छे इटले के तम्हें continuous energy ने ध्यानमा राखी शको छो high temperature पर classical physics साचू ठरे छे एनू मतलब के तम्हें energy spectrum माँ energy levels नजिक छे माटे तम्हें classical physics ने साचू कही शको छो पन low temperature पर energy levels जुदा जुदा होवा थी जें T0 थाई छे तें CV पन 0 थाई छे जे आपड़े आ फॉर्मिला परती जुई शक्किये छे अवे आ फॉर्मिला नी एक विशेषता आए छे कि आ फॉर्मिला आपणने low temperature माटे थुड़ो घणो आउशे फेरफार सुच्वे छे पन ते छता ए प्रायोगीक मुल्यों साथे पुरे पुरू सुसंबद समीकराण आपणने आपी शक्ती न थी मनमा प्रस्ण उद्भवे के आजे सिवीना मुल्य आपणने क्वांटम मीकेनिक निकली ट्रीट करिया अने सिवीना मुल्य जेक इक मड़िया ते क्लासिकल करता तो साराज छे हाई टेम्परेचर अने लो टेम्परेचर पर महद अंसे प्रावगीक वेल्यों ने सिद्धादिक वेल्यों बेल लगबग मेड खाई छे महद अंसे एलले क्वांटम मेकेनिकली जे आइंस्टन नों समीकराण छे ये खुबत सारू चे आम कई प्रावगीक वेल्यों साथे सिद्धे सिद्धो मेड सा माटे नती खाई तो सु हमा पड़ क्या कोई तुरूटी छे किसनू इले सम्पूर्ण पड़ इंपिरिकल वैल्यों साथे मेड खाई यू केम नती तो यहनू सु कारण होई सके व्यास सहेब आपड़े जरे प्रारम मां स्पेसिफिक इटने समझवा माटे लेटाइस नी बाद करी स्टेटेस्टिकल फिजिक्स नी बाद करी मैक्सवेल्स बोस में डिस्टिबिशन नी बाद करी अने क्लासिकल एप्रोच लिदो एवरेज कानेटिक एनर्जी केटी पर इस उधारा मां आपड़ी एक मुलभूत धारणा रही छे के इच एटम इन एक क्रिस्टल और लेटाइस इस एन इंडिपेंडेंट हार्मोनिक ओसिलेटर अवे तमें एक वस्तु ने जुदा संदर्ब मां समझवा प्रायत न करो धरो केवु तमने संजाओ कै आपणी पासे गणावदा पर्टीकल्स छे एक पर्टीकल्स गेस ना न थी पन सॉलिड न चे अवे जँ सॉलिड ना पर्टीकल हो तो हेनो मतलब एवो थयो कि ए पर्टीकल बीजा पर्टीकल्स साथे संकड़ायला छे पार्टिकल पोते आंदोलन करे छे पणे आंदोलन पणे नुसिमीच छे एनों मतलब के आखी सन रचनामा दरेक हार्मोनिक ओसिलेटर जे आपड़े कॉंटेम इके निकली इंडिपेंडेंडेंट ट्रीट करे छे तियो पोते स्वतंत्र ना थी तो आ प्रका अने बाई थीरी जे छे एमा अने क्वांटम मिकेनिकली ट्रीटमेंट आपड़े जे हार्मोनिक ओसिलेटर तरीके ते ये ब्यानी खास भेदरे खास हुँँचे एक वाद